आप सभी दोस्तों का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Shri Ram classes में। और दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं राजस्थान के इतिहास के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों की, जो कि दोस्तों विभिन्न प्रतियोगी परीक्षाओं में बार बार रिपीट होते हैं। और आप देख सकते हैं कि प्रत्येक प्रश्न के सामने लिखा हुआ है कि वह प्रश्न कौन से साल में कौन सी परीक्षा में पूछा गया है। तो दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे राजस्थान की विभिन्न प्रतियोगी परीक्षाओं जैसे R S, R T S, REET, first grade, second grade, third grade, Rajasthan police, पटवार, एग्रीकल्चर सुपरवाइजर, पशुधन सहायक, वन रक्षक, PTI, stenographer, librarian, lab assistant, ग्राम सेवक, एलडीसी, बीएसटीसी और पीटीटी आदि प्रतियोगी परीक्षाओं में आए हुए प्रश्नों की इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे। तो आइए दोस्तों, शुरू करते हैं प्रश्न नंबर एक से। प्रश्न नंबर एक है, राजस्थान के राजपूत राजाओं का एक परिसंघ बना दिया जाए, यह सुझाव सबसे पहले किसने दिया था? तो दोस्तों, ये जो सुझाव दिया था ये चार्ल्स मेटकॉफ के द्वारा जो दिया गया था। सबसे पहले ये सुझाव चार्ल्स मेटकॉफ के द्वारा दिया गया था। नेक्स्ट बात करते हैं प्रश्न नंबर दो की। प्रश्न नंबर दो है, किसने अपने आप को हिंदुस्तान का बादशाह नाडोल में जनवरी सोलह सौ इक्यासी में घोषित किया था? तो ये 2016 वाले भर्ती में आया था पुस्तकालय अध्यक्ष में। दोस्तों, शहजादा जो अकबर था, इसने जो अपने आप को जनवरी सोलह सौ इक्यासी में हिंदुस्तान का बादशाह घोषित किया था। तो इसका सही उत्तर है शहजादा अकबर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चिपको आंदोलन किस रियासत में हुआ? ये राजस्थान से संबंधित चिपको आंदोलन है, वह किस रियासत में हुआ था? यह राजस्थान पुलिस 2014 का प्रश्न है। दोस्तों, चिपको आंदोलन आपको सभी को पता है, खेजड़ली जो आंदोलन हुआ था वो मारवाड़ में हुआ था और मारवाड़ में विशेष तौर पे जोधपुर में हुआ था, खेजड़ली ग्राम में। तो इसका सही उत्तर है मारवाड़। चौथा प्रश्न है, कौन से चीनी यात्री ने भीनमाल की यात्रा की थी? तो ऐसा कौन सा चीनी यात्री था जिसने भीनमाल की यात्रा की थी? तो दोस्तों, एक चीनी यात्री आया था हैंगसान, हैंगसांग, जिसने जो भीनमाल जालोर की यात्रा की थी। ये थर्ड ग्रेड 2013 का क्वेश्चन है। पांचवा प्रश्न है, लगभग 321 से एक सौ चौरासी ईसा पूर्व राजस्थान किस साम्राज्य का हिस्सा था? तो इस समय जो मौर्य साम्राज्य का हिस्सा रहा राजस्थान। अगला प्रश्न है छठा, राजस्थान में प्राचीन मत्स्य राजाओं की राजधानी विराटनगर थी, आज इसे किस नाम से जाना जाता है?
जो प्राचीन समय में मत्स्य राजाओं की राजधानी थी विराटनगर, और एक जनपद भी था ये मत्स्य जनपद, उसकी राजधानी थी ये विराटनगर। इसको वर्तमान में किस नाम से जाना जाता है? तो इसको बैराट के नाम से जाना जाता है और वर्तमान में ये जयपुर जिले में स्थित है। सातवां प्रश्न है, मत्स्य का सबसे पहला उल्लेख कहाँ आता है? तो मत्स्य का जो सबसे पहले उल्लेख आता है वो ऋग्वेद में आता है। सही उत्तर इसका ऋग्वेद। आठवां प्रश्न है, राजस्थ-, किसने राजस्थान का निर्माण एकीकृत प्रांत के रूप में किया? तो ऐसा कौन सा व्यक्ति था जिसने राजस्थान का निर्माण एकीकृत प्रांत के रूप में किया था? इसका सही उत्तर है अकबर। अकबर ने जो इसको एकीकृत प्रांत के रूप में विकसित किया था। किस राजवंश ने अपना उद्गम मिथकी अग्निकुंड से नहीं जोड़ा है? तो आर टेट दो हज़ार प्रश्न बारह में पूछा गया प्रश्न है। उस समय जो चार ऑप्शन थे उसमें से सही उत्तर है इसका चंदेल। प्रतिहार, परमार, इसमें से जो एक ऑप्शन इसमें गलत है वो है चंदेल। दसवां प्रश्न है, नगरी जिसका प्राचीन नाम मध्यमिका था, एक पुरातात्विक स्थल है नगरी जिसका प्राचीन नाम मध्यमिका था, और हमें ये बताना है कि ये किस जिले में स्थित है। ये बी एस टी सी 2012 में पूछा गया प्रश्न है। दोस्तों जो मध्यमिका है वो जिसको वर्तमान में नगरी के नाम से जाना जाता है और यह चित्तौड़गढ़ जिले में स्थित है और वर्तमान में यहाँ के जो सांसद हैं सी पी जोशी जी, इन्होंने नगरी को जो गोद ले रखा है आदर्श ग्राम के रूप में, सांसद आदर्श ग्राम के रूप में। ग्यारहवां प्रश्न है, कुमारपाल प्रबंध के में उल्लेख राजा का नाम बताना है। तो कुमारपाल के अनुसार उस राजा का नाम था चित्रांग। सही उत्तर इसका चित्रांग। अगला प्रश्न है 2011 में पूछा गया था पटवारी परीक्षा में, ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती के गुरु कौन थे, जिनकी दरगाह अजमेर में बनी हुई है और पृथ्वीराज चौहान तृतीय के समय ये भारत में आए थे मोहम्मद गोरी के साथ में। तो ये जो इनके गुरु थे, इनका गुरु का नाम था हज़रत शेख उस्मान हारूनी। हज़रत शेख उस्मान हारूनी इनके गुरु का नाम था। अगला प्रश्न है तेरहवा, सुम्मिलित है, इनको सम्मिलित करना है राज्य और उनके शासकों के साथ में। ये भी थर्ड ग्रेड 2013 का क्वेश्चन है। आ, सबसे पहले बूंदी, तो बूंदी के शासक देव सिंह थे, जोधपुर के मालदेव, जयपुर के ईश्वरी सिंह, लास्ट है रणथंभौर जिसके शासक थे गोविंदराज। तो ये इनको पहले से ही जो सम्मिलित करके लिखा गया है, इसका यहाँ पे लिखा हुआ है। अगला प्रश्न है, वर्ष युद्ध और घटना वर्ष को सम्मिलित करना, ये भी थर्ड ग्रेड 2013 का क्वेश्चन है। तो खानवा का युद्ध ये पंद्रह सौ सत्ताईस में ही हुआ था। हल्दी घाटी का युद्ध ये पंद्रह सौ छिहत्तर में हुआ था। तराइन का द्वितीय युद्ध ग्यारह सौ बावन में हुआ था। पानीपत की तीसरी लड़ाई सत्रह सौ इकसठ में हुआ था। तो सारे के सारे सम्मिलित कर रखे हैं। क्वेश्चन नंबर पंद्रह, स्वामी विवेकानंद राजस्थान के कस्बे में आकर कुछ समय के लिए राजा के अतिथि के रूप में ठहरे थे, वह कस्बा कौन सा था? तो इसका जो सही उत्तर है वो है खेतड़ी। दोस्तों खेतड़ी वर्तमान में झुंझुनू जिले में आती हैं और अभी तांबा उत्पादन के लिए पूरे देश भर में जो जानी जाती हैं खेतड़ी। अगला प्रश्न है, बाबर के समकालीन दो शक्तिशाली हिंदू राज्यों के नाम क्या थे? बाबर के समकालीन दो शक्तिशाली हिंदू राज्य के नाम क्या थे? तो पहला तो था मेवाड़ और दूसरा था मारवाड़। मेवाड़ के शासक उस समय थे राणा सांगा। और आपको कमेंट करना है कि उस समय मारवाड़ का शासक कौन था बाबर के समकालीन, इसका उत्तर जरूर आप कमेंट करें। सत्रहवां प्रश्न है, भक्ति रस कवयित्री मीराबाई कौन थी? तो मीराबाई जो थी इनका जन्म में, मेड़ता सिटी नागौर में हुआ था, मेड़ता नागौर। और इनका जो विवाह है वो मेवाड़ के महाराणा सांगा के पुत्र थे भोजराज, उनकी साथ जो इनका विवाह हुआ था। अगला प्रश्न है, हनुमानगढ़ और श्री गंगानगर के पास के क्षेत्र को प्राचीन काल में क्या कहा जाता था? तो उसको योद्धेय के नाम से जाना जाता था। सही उत्तर इसका योद्धेय। अगला प्रश्न है, अपने पुत्र सलीम के जन्म पर पैदल चलकर किस पीर के यहाँ कौन सा मुगल बादशाह आया था? तो ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती की दरगाह जो अजमेर में है, उनके यहाँ पे जो अकबर आया था अपने पुत्र के जन्म के उपलक्ष्य में। अगला प्रश्न है बीसवां, सत्रह सौ पचपन में मुगल साम्राज्य के पतन के बाद किस मराठा वंश ने अजमेर पर कब्जा किया? तो इसका सही उत्तर है सिंधिया। सही उत्तर इसका। कतिपय राजपूत शासकों की सूची दी जा रही है, सांगा, चंद्रसेन, मानसिंह, रायपुर राय। इनमें से किन्हीं दो का चयन करें जिन्होंने मुगलों का सहयोग किया था। तो इनमें से दो है, उनका नाम है एक तो मानसिंह, एक है राय सिंह।
अगला है, ने अपने शासनकाल में हिंदू यानी कि राजपूत और मराठा मनसबदारों की संख्या में अधिक वृद्धि की थी। तो ये जो मनसबदार और इनकी वृद्धि कर की गई थी ये मुग़ल बादशाह जो अकबर थे उनके समय की गई थी। इसका सही उत्तर है अकबर। लास्ट क्वेश्चन है, आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें। और इसकी पीडीएफ आपको हमारे Telegram channel Shri Ram classes में मिल जाएगी। आप टेलीग्राम पर सर्च करें और उस टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लें। Shri Ram Classes के नाम से टेलीग्राम ग्रुप है, आपको वहाँ पे पीडीएफ मिल जाएगी। तो अंतिम क्वेश्चन है, अपने सभी दोस्तों के साथ ये वीडियो शेयर ज़रूर करें और ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएँ। लास्ट है, राजस्थान में पैदा हुए किस राजा को दिल्ली के पुराने किले में विक्रमादित्य के रूप में ताज पहनाया गया? तो दिल्ली के जो पुराने किले में विक्रमादित्य के रूप में ताज पहनाया गया था, उनका जो नाम था वो सम्राट हेमचंद्र था, जो इतिहास में सम्राट हेमू के नाम से प्रसिद्ध हुए। धन्यवाद दोस्तों, राजस्थान के इतिहास से संबंधित विभिन्न प्रतियोगी परीक्षाओं में बार बार पूछे गए प्रश्नों की इस वीडियो में हमने चर्चा की। कैसा लगा ये वीडियो कमेंट करके ज़रूर बताएँ और वीडियो को अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर जरूर करते हैं। मिलते हैं एक नए वीडियो में, तब तक जय हिंद, जय भारत। आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें।